हेलो दोस्तों, dog unique cafe में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे Puppy Fading syndrome के बारे में। जो Puppy Fading syndrome है दोस्तों, उसका ये है कि अगर Female डॉग ने बच्चे दिए हैं, बच्चे देने के हफ्ते से दस दिन के अंदर क्या है कि जो छोटे पिल्ले हैं Puppy मरने स्टार्ट हो जाते हैं। तो दोस्तों इसके पीछे बहुत से कारण रहते हैं। मदर मिल्क में कुछ इन्फेक्शन होता है, मदर को जो फीवर रहता है तो अपने को पता नहीं चलता है, या कुछ वायरल डिजीज़ है जिनकी अपने समय पे वैक्सीनेशन नहीं करवाते हैं, उसके पीछे बहुत से कारण हैं। पर आज एक ही ऐसी स्थिति है कि अगर Puppy Fading syndrome हो जाता है तो जिसके कारण क्या है कि जब तक आप वेटनरी के पास अपने Puppy को लेके जाते हो तब तक आपके Puppy की डेथ हो जाती है। तो दोस्तों मैं आपको एक तरह से First aid बताने वाला हूँ कि अगर इस तरह के आपके Puppy में लक्षण दिखाई दें, छोटे पिल्ले हैं, अभी उनको हफ्ता भर ही हुआ है जो पिल्लों को जन्म लिए हुए, तो इस तरह की कंडीशन आती है तो आपको क्या करना है। दोस्तों आप ये स्क्रीन पे छोटे पिल्ले देख रहे हो, ये बिल्कुल ही इनका जो मूवमेंट है बिल्कुल कम हो गया है और जो उनका तापमान है वो बिल्कुल लो है। आप जो थर्मामीटर में भी आप देख पा रहे हो कि जो टेम्परेचर है बिल्कुल लो दिखा रहा है। अगर दोस्तों इस कंडीशन में आप जो छोटे पिल्ले हैं, Puppy है, उनको हाथ में अगर उठाओगे तो आपको बिल्कुल वो ठंडे महसूस हो गए। तो दोस्तों ये एक तरह से Puppy Fading syndrome हो जाता है, जिसके कारण क्या है कि जो छोटे पिल्ले हैं उनका जो टेम्परेचर है काफ़ी डाउन चला जाता है, Puppy का जो मूवमेंट है कम हो जाता है और Puppy जो एक तरह से जो जो आवाज़ें करता है वो बिल्कुल वो बंद कर देता है। ये दोस्तों एक तरह से हाइपोथर्मिया की कंडीशन है। हाइपोग्लाइसीमिया के कारण ये क्या है कि ये स्थिति जो छोटे पिल्ले हैं उनमें पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से क्या है कि जो छोटे पिल्ले हैं धीरे धीरे मरना स्टार्ट हो जाते हैं और अपने को मौका ही नहीं मिल पाता कि अपने किसी वेटनरियन के पास, किसी डॉक्टर के पास दिखाएं। तो दोस्तों ये आपके लिए एक तरह से First aid है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है अपने को, दोस्तों इसके लिए क्या करना है, आपने डी टेन लेनी है। अगर डी टेन नहीं मिले तो आप डी फाइव ले सकते हो, जैसे हमने यहाँ पे डी फाइव ली है। इसको थोड़ा वार्म कर लीजिएगा, वार्म वाटर में ले लीजिएगा, अगर ज़्यादा ठंडी हो मौसम के अनुसार तो थोड़ा सा उसको गर्म कर लीजिएगा। गर्म करने से क्या है कि ये थोड़ा सा टेम्परेचर जो ड्रिप है उसका नॉर्मल हो जाएगा। उसके बाद में आपने आईवी सेट और नीडल लेनी है। और जो छोटा पिल्ला है, Puppy है, उसमें जो Puppy Fading syndrome की कंडीशन है ये बिल्कुल ही जो मूवमेंट कम कर गया है, टेम्परेचर काफ़ी डाउन जा रहा है और अपने हाथ में जैसे उठाते हैं तो भी इसको दिक्कत आती है। तो उसके क्या करना है, उसके गर्दन के पास जो लूज स्किन है वहाँ से आपने क्या करना है, एक तरह से टेंट बनाना है। जैसे हम आपको अभी स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कि आप एक तरह से टेंट बनाएं और वहाँ से नीडल आप हल्की सी जो नीडल है उसके अंदर जाने दें। और नीडल दोस्तों आप कोशिश करें कि आपको बाईस नंबर ही आप यूज़ करें, हमने थोड़ी बड़ी ली है। तो दोस्तों आप बाईस नंबर जो नीडल यूज़ करें तो वहाँ पे टेंट बनाएं और उस जो स्किन में आप क्या है कि वो जो नीडल लगा दें और उसके बाद आप अपनी जो ड्रिप है उसको चालू कर दें। दोस्तों आप ड्रिप चालू करोगे तो वहाँ पे क्या है कि एक तरह से वहाँ फ्लूइड इकट्ठा हो जाएगा, एक बड़ी गांठ बन जाएगी।
और दोस्तों बात आती है ये अपन फ्लूइड जो अपने डी फाइव या डी टेन का अपन दे रहे हैं, डी टेन दोस्तों मिल जाती है तो सबसे बेस्ट है इस कंडीशन में। डी टेन मिल जाती है तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये फ्लूइड अपन क्या करना है दोस्तों, इसको अपन पाँच से थर्टी एम एल तक भी दे सकते हैं। तो आप मिनिमम जो जो ब्रीड के अकॉर्डिंग आपको लग रहा है Puppy का साइज़ काफ़ी छोटा है, ब्रीड के अकॉर्डिंग अगर इस तरह की स्थिति बनती है तो वहाँ पे आप क्या है कि मिनिमम आप क्या कर सकते हो कि पंद्रह से बीस एम एल तक भी आप इसको दे सकते हो। अगर बड़ी ब्रीड के पपीज़ हैं तो वहाँ पे आप क्या करें कि पाँच से तीस एम एल तक आप ये जो लूज स्किन के अंदर भी आप ये जो फ्लूइड आप चढ़ा सकते हो, जिससे दोस्तों क्या होगा कि एक तो उसका जो जो ग्लूकोज़ लेवल उसका डाउन हो गया है, ग्लूकोज़ की जो शरीर में कमी आ गई है, हाइपोग्लाइसीमिया की जो स्थिति पैदा हो गई है, वो क्या है कि मैनेज हो जाएगा, जिससे क्या है कि जो Puppy का टेम्परेचर नॉर्मल आने लग जाएगा। आप दोस्तों जैसे स्क्रीन पे देख रहे हो वहाँ पे इस तरह से ये बड़ी गांठ बन जाएगी, इसमें फ्लूइड इकट्ठा हो जाएगा, डरने की कोई बात नहीं है, कुछ समय बाद ये अपने आप ही नॉर्मल हो जाएगा। तो दोस्तों इससे टेम्परेचर नॉर्मल आ जाता है और अपना जो छोटा पिल्ला है समय रहते अगर ये ट्रीटमेंट अपन इमरजेंसी में ये First aid कर लें तो अपना जो Puppy है वो बच सकता है। और दोस्तों आपको अगर आपके पिल्ले में इस तरह की स्थिति बनती है जहाँ पे Puppy Fading syndrome की कंडीशन आती है, Puppy का टेम्परेचर लो हो जाता है, मूवमेंट बिल्कुल डाउन हो जाता है, Puppy को उठाते समय अपन देखते हैं कि उसका जो शरीर है अपने को बिल्कुल ठंडा महसूस होगा, तो वहाँ पे अपने First aid के तौर पे करें, क्योंकि कभी-कभी अपने को क्या है पशु चिकित्सक की जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध नहीं हो पाती है, किसी कारण से अपन कहीं दूर हैं, रात को इमरजेंसी हो गई है, तो वहाँ पे एक तरह से आप First aid कर सकते हैं। उसके बाद आपको लगे कि इसमें सुधार है तो ठीक है, नहीं तो आप तुरंत अपने पशु चिकित्सक को दिखाएं। क्योंकि दोस्तों अगर डॉग को हाइपोथर्मिया हो जाता है, हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है, उसका टेम्परेचर नॉर्मल आने के बाद अपने को कुछ एंटीबायोटिक्स देने पड़ते हैं, कुछ मेडिसिन देनी पड़ती हैं, ताकि जिस कारण से क्या है कि ये जो स्थिति पैदा हुई है, जो इन्फेक्शन जो इन पपीज़ के शरीर में हुआ है वो कंट्रोल हो सके और अपने जो पपीज़ हैं उनको वापस जो हाइपोथर्मिया की जो कंडीशन है वो पैदा, क्योंकि जितने भी Female डॉग owner है तो उनको ये रहता है कि उनके जो पपीज़ हैं वो 10 से जब Female डॉग ने बच्चे दिए हैं 10 से 15 दिन के बीच में वो उनकी जो जान बच जाए तो वो बिल्कुल जो पिल्ले हैं वो सेफ़ हो जाएँ। तो ये 10 से 15 दिन का पीरियड होता है जो Female डॉग owner है जिन्हें जिनकी फीमेल ने अभी बच्चे दिए हैं। दोस्तों बहुत ही अच्छा First aid है, अगर अपने सही समय पे इस First aid को दे दें उसके बाद अपन वेटनरियन को दिखाएं तो अपने जो पिल्ले हैं ये बच सकते हैं। तो दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। धन्यवाद।